क्या आप चाई लवर हैं? क्या आप भी सुबा उठते ही चाई पीने के आदी हैं? और होंगे भी क्यों ना? क्योंकि हमारे देश में चाई जतना क्रेज शायद ही किसी और ड्रिंक का है लेकिन चाई के शौकीनों आपको सावधान हो जाने की जवरत हैं क्योंकि आपकी ये आदत आपको बिस्तर पढ़ ला सकती है यकीन ना हो तो इस रिपोर्ट को देख लो इस रिपोर्ट को देखने के बाद आपके आखों पर जो पट्टी बंदी है वो बहुत ही असानी से उतर जाएगी क्योंकि बहुत से लोगों को लगता है कि सुबा की दूद वाली चाय शरीर के लिए बहुत जरूरी है लेकिन ऐसा नहीं है बलकि सुबा उठते ही दूद वाली चाय पीने से कैंसर जैसी घातक बिमारी तक हो सकती है अगर आप ये सभी जानकारी नहीं जानते तो ये रिपोर्ट आपको ज़रूर देखनी चाहिए क्योंकि सवाल आपकी सेहत का है साथियों अगर आप रोजाना सुबा उठकर चाय पीते हैं तो ये आपके पेट के लिए नुकसान देहिक हो सकती है अगर आप खाली पेट चाय पीते हैं तो आपके पेट को इससे काफी नुकसान हो सकता है इससे आपको एसिडिटी, गैस, पेट फुलना और अपज जैसी परिशानियों का सामना करना पड़ सकता है जो लोग पहले से ही पेट सम्बंदि बिमारियों से जूज रहे हैं उन्हें तो भूल कर भी खाली पेट चाय का सेवन नहीं करना चाहिए दरसल चाय में एसिड होता है जिसके चलते अगर आप सुबा सुबा खाली पेट चाय का सेवन करते हैं तो आपके पेट में एसिड की मात्रा और बढ़ जाती है पेट सम्बंदी समस्याओं के साथ यह आपको दाथ सढने की समस्या भी हो सकती है सुबा उठते ही चाय पीने का एक नुकसान ये भी है अगर आप सुबा सुबा उठते हैं और चाय पीते हैं तो यह आदत आपके मूँ के लिए बिलकुल अच्छी नहीं है चाय में नाचुरल एसिट मौजूद होता है जिसकी वज़ा से तेजी से दाथ सढने लगते हैं इसके साथ ही मूँ से बदबुवाने की समस्या भी काफी जादा पढ़ जाती है चाय में टेनिक एसिड होता है जो दातों को पीला और बद्धा दिखाता है अगर घर के बच्चों को छोटी उम्र से ही ऐसी आदत हो गई हो तो ये आगे जाकर उनकी ओरल हेल्थ के लिए काफी खतरनाक हो सकती है दोस्तों सुबा उठते ही आप बिस्तर पर जिस चाय को बहुती चाओ से पीते हैं अब हम आपको बता दे उसका अगला नुकसान क्या है इससे आपको आईरेन और केल्शियम की कमी भी हो सकती है रोजाना खाली पेट चाई पीने से शरीर में आइरन और केल्शियम दोनों की कमी हो सकती है क्योंकि चाई में टेनिंस पाए जाते हैं जो शरीर में आइरन और केल्शियम को ठीक से एब्सॉप नहीं होने देते इससे शरीर में कमजोरी, ठकान, चक्कर जैसी समस्या बनी रहती है इसके साथ ही आईरन और केल्शियम ठीक से ना मिलने के कारण अलगलग बिमारियां भी आपके शरीर में घर कर सकती है और सबसे जरूरी रोजाना खाली पेट दूद वाली चाय पीने से कैंसर का खतरा बढ़ जाता है ऐसे में आपको साथदान हो जाने की जौरत है चाय पीने के शौकीन हो तो आज ही अपनी इस आदत को बदल ले क्योंकि इस छोटी सी लट के कारण आपको कैंसर जैसे खतरनाग बिमारियों का सामना करना पड़ सकता है किसमी तरह का खतरा मोन लेने से अच्छा है कि आप अपनी इसादत को सुधार ले दोस्तों अगर आप भी सुबा खाली पेट चाय पीने के शौकीन है तो आपको सावदान हो जाने की जौरत है क्योंकि आपकी ये आदत आपकी सेहत के लिए खत्रा बन सकती है और ये आपको गंवीर बिमारियों का शिकार भी बना सकती है ऐसे में सबसे ज़रूरी है कि आप सबसे पहले अपने इस आदत को बदल ले दोस्तों अगर आपको ये वीजियो आच्छी लगी हो, काम की लगी हो तो इस वीजियो को लाइक करे और इसी तरह की जानकारी वाली वीजियो देखने के लिए हमारे चानल मेडिकली स्पिकिंग को सब्सक्राइब करे धन्यवाद